दोस्तों को Baba Batole की प्यार भरी राम राम। दोस्तों, कोविड ने हमें एक बहुत ज़रूरी बात ये सिखाई कि आप कहीं भी हैं और किसी भी स्टेट में हैं, आपके पास राशन कार्ड होना बहुत ज़रूरी है। देखो, इसमें हुआ ये कि लोग वापस अपने घर चले गए कोविड के टाइम पे, मगर वहाँ जाके उन्हें पता चला कि उनके पास राशन कार्ड जो है या तो खो गया है या मिल नहीं रहा है। तो किसी भी कारण से सबसे बड़ी दिक्कत ये हुई कि सरकार ने जो उन्हें फ्री राशन की जो फैसिलिटी दी थी यानी सुविधा दी थी, वो सुविधा वो ले नहीं पाए। तो इसको चलते हुए गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने अपना एक नया एक स्टेप आगे लिया और उन्होंने ये कदम बढ़ाते हुए ये सारी चीज़ें ऑनलाइन कर दी। यानी कि आप अब किसी भी स्टेट में हो, कहीं पे भी हो, आप राशन कार्ड जो है वो घर बैठे ऑनलाइन इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं या करवा सकते हैं। और उस या राशन कार्ड को आप अपने दुकानदार या जिस जिन जो राशन का एजेंसी है वहाँ पे जाके दिखा के अपना बायोमेट्रिक्स में अपनी फिंगर डाल के और आप अपना राशन वहाँ से ले सकते हैं। गवर्नमेंट ने फ्री राशन दिया है और अब तक भी चल रहा है। आने वाले समय में भी अगर फ्री नहीं हुआ तो बहुत कम रेट में वो राशन आपको मिलेगा। तो इसके लिए मैं मैंने ये वीडियो बनाया है जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे घर बैठे राशन कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं बिना किसी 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 की मदद लिए, अपने मोबाइल से या अपने लैपटॉप से, कहीं से भी कर सकते हैं। मोबाइल से भी आप आराम से कर सकते हैं। किस लिंक को क्लिक करना है वो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप उस लिंक को क्लिक करें और राशन कार्ड डाउनलोड करने का पूरा प्रोसेस इस वीडियो में समझ लें। Step by step live process है, आपको पूरा समझना है आराम से, कोई भी स्टेप मिस मत करना और आराम से डाउनलोड करके आप उससे अपनी इस सुविधा का फ़ायदा उठा सकते हैं। चलिए दोस्तों, स्क्रीन पे चलते हैं और दिखाते हैं कैसे आप अपना राशन कार्ड को है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद।
डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल क्रोम खोलना है मोबाइल में या लैपटॉप में। ऊपर सबसे पहले सर्च में आपको डालना है राशन कार्ड डाउनलोड। तो राशन कार्ड डाउनलोड जैसे ही आप डालोगे, उसको एंटर करोगे तो जो अगली स्क्रीन आएगी उसमें सबसे पहले ऊपर जो आपको दिखाई देगा वो दिखाई देगा राशन कार्ड डिजिटाइजेशन। ये जो लिंक है आपको इसको क्लिक करना है। इसी लिंक से आप जैसे उसको क्लिक करोगे तो एक नेक्स्ट दूसरा पेज खुल के आ जाएगा। उसमें आपको ज़िले का नाम, पात्र गृहस्थी यानी कि उस ज़िले में कितने राशन कार्ड बने हुए हैं, कितने लाभार्थी हैं, तो इसमें सारे आपको पूरी सारे ज़िलों का नाम दिखाई देंगे और साथ में उनके किसके कितने बने हुए हैं। तो मेरा गाज़ियाबाद में आता है तो मैं गाज़ियाबाद को क्लिक करूँगा। उसके बाद गाज़ियाबाद में वो आपको दिखाई देगा कि कितने टाउन के अंदर कितने अलग अलग एरिया है जहाँ जहाँ के राशन कार्ड बने हुए हैं। उसके बाद जैसे इसमें मेरा मोदीनगर का है तो यहाँ पे वो बता रहा है कि कितने राशन कार्ड किस एरिया में बने हुए हैं। जैसे इसमें पैंसठ सौ बीस बने हुए हैं ऊपर वाले में, उसके बाद में नीचे आप देखोगे किसी में छः सौ दस सोलह सौ दस हैं। तो ये अलग अलग एरिया के अलग अलग राशन कार्ड बने हुए हैं। उनके बाद उनके लाभार्थियों की संख्या कितनी है उसने वो दिया हुआ है। और उसके बाद राशन कार्ड में आपके कितने अंत्योदय में कितने राशन कार्ड बने हुए हैं, तो योग टोटल कितना आ रहा है, यानी कि दोनों का मिला के अंत्योदय और पात्र गृहस्थी के योग कितना आ रहा है, वो सारी डिटेल्स में दी हुई है। मेरा मोदीनगर में आता है तो मैं मोदीनगर के ऑप्शन को क्लिक करूँगा। उसे क्लिक करने के बाद ये सब बता रहा है कि आपके पास कितने दुकानदारों को एजेंसी दी हुई है राशन कार्ड बांटने की, यानी कि अब नीचे जो नाम दे रखे हैं ये ये सारे छत्तीस लोगों छत्तीस लोगों को वहाँ पे एजेंसी मिली हुई है जो लोग राशन कार्ड राशन बांट सकते हैं।
उसके बाद आप देखोगे तो यहाँ पे किस एजेंसी वाले के पास कितने राशन कार्ड बने हुए हैं उसकी एजेंसी पर, तो वो सारी इसमें जानकारी दी हुई है, कितने उससे लाभार्थी हैं कि उस राशन कार्ड के बाद, और उसमें अंत्योदय में कितने बने हुए हैं और योग कितना आ रहा है। तो ये सारा मिला के ये यहाँ पे इसमें सारी जानकारी इसमें दी हुई है। इसमें आप आपको सबसे पहले ये पता करके रखना है कि आपका जो दुकानदार का नाम है वो दुकानदार का नाम क्या है। तो जैसे ही दुकानदार का नाम आपको पता चल जाएगा, इस पूरी लिस्ट में से आप अपना दुकानदार का नाम आपको ढूंढना है और ढूंढने के बाद में उस दुकान, जैसे मैं आदेश को क्लिक करता हूँ क्योंकि मैंने सबसे ऊपर आदेश ही आ रहा है तो मैंने आदेश को क्लिक कर लिया। दरअसल में मेरा राशन कार्ड बना हुआ नहीं है तो मैं आपको सिर्फ दिखा रहा हूँ कि आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये डिजिटल राशन कार्ड संख्या दी हुई है, इससे आप ढूंढ नहीं पाएंगे। तो धारक का नाम जो है वो जैसे आपके घर में आपके पिताजी के नाम से बना हुआ है या माता के नाम से बना हुआ है तो वो आप देख लें। आपको ये आपको ढूंढना पड़ेगा धारक के नाम में कि आपके पिताजी या माताजी का नाम इस लिस्ट में कहाँ पे आया हुआ है। वो आप नीचे ढूंढेंगे तो आपको मिल जाएगा। उसमें से कोई भी, जैसे आपको पता चला कि आपके पिताजी का नाम ये है, तो जैसे मैंने ये खुशबू का क्लिक किया तो इसमें वो आपका पूरी डिटेल खुल के आ जाएगी। डिजिटल राशन कार्ड संख्या कितनी है, कार्ड का प्रकार क्या है, दुकानदार का नाम क्या है, दुकानदार की संख्या क्या है और धारक का आ, नाम क्या है, उनके पिता का नाम क्या है, पति का नाम क्या है, उनकी माता का नाम क्या है, ये सारी डिटेल्स में आ जाएगी। जैसे सदस्य का नाम अभी इसमें खुशबू है, वो आ, स्वयं उनका नाम खुशबू है, तो उनके पति का नाम जो है मनोज है, रियांश बेटे का नाम है, समायरा बेटी का नाम है। तो ये पूरी डिटेल यहाँ पे आपको दिखाई दे जाएगी। इस डिटेल को आप क्या करना है, आपको अगर मोबाइल से ले रहे हैं तो आप उसका स्क्रीनशॉट ले लें, और अगर यहाँ से कर रहे हैं तो आप इसकी प्रिंट स्क्रीन लेके और आप उसको अपने पास सेव करके रख लें। और उसके बाद आप जब भी कभी राशन कार्ड पे के पास, राशन वाले के पास जाते हैं, उसको आपको सिर्फ ये बताना है और वो आपके फिंगरप्रिंट्स जो है वहाँ पे बायोमेट्रिक्स में आपका फिंगर लगवाएगा, उंगलियाँ उंगलियाँ लगवाएगा बायोमेट्रिक्स में, और आपको राशन जितना भी आपका बनता है वो राशन आपको मिलना शुरू हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप अपना राशन कार्ड जो है उसको डाउनलोड कर सकते हैं और अपने पास संभाल के रख सकते हैं। जब भी आपको ज़रूरत हो, आप रा, आपको राशन लेना हो तो आप जाके राशन वहाँ से ले सकते हैं। ये राशन जो आपने डाउनलोड किया ration card उसको दिखा के।